Good morning dear student, welcome to MKS physics classes. आज हम डिस्कस करने वाले हैं image form by concave mirror. Concave mirror से हम इमेज किस तरीके से बनाते हैं वो देखते हैं। इसमें हमने रूल्स पहले ही लिखा दिए थे, हम एक बार और एक्सप्लेन कर दे रहे हैं। इमेज को बनाने के लिए मिनिमम टू रिफ्लेक्टेड रे चाहिए या इनफाइनाइट, मोर इनफाइनाइट। तो इसमें हम क्या करते हैं, पहली रे को प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल पास करते हैं जो रिफ्लेक्टेड होने के बाद फोकस से पास हो जाती है। दूसरी रेज को हम सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास करते हैं जो रिफ्लेक्टेड होकर उसी पाथ से रिटर्न हो जाती है। थर्ड क्या है पॉइंट, अगर हम इंसिडेंट रे को फोकस से पास करेंगे तो रिफ्लेक्टेड होकर के वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी। अब रिफ्लेक्टेड रे जहाँ पर एक दूसरे को कट करती हैं वहाँ से हम प्रिंसिपल एक्सिस पे क्या कर देंगे, परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देंगे। तो प्रिंसिपल एक्सिस पर रखी ऑब्जेक्ट की इमेज बन जाती है। तो इसमें हम पहली हेडिंग देखते हैं, when object is placed at infinite. जब हमारी ऑब्जेक्ट कहाँ रखी है, इनफाइनाइट पर रखी है कॉनकेव मिरर के लिए, तो this is a concave mirror, this is a pole, this is a focus, this is a centre of curvature, this is a principal axis. अब इनफाइनाइट पे जो ऑब्जेक्ट है, इनफाइनाइट से जो रेज चलती हैं वो एक दूसरे के पैरेलल चलती हैं। तो इनफाइनाइट से हमने मान लिया कि पहली रे जो है प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल इंसिडेंट हो रही है मिरर पर, जो रिफ्लेक्टेड होकर कहाँ से पास हो जाएगी, फोकस से, जो पहला पॉइंट था मैंने बताया था इमेज फाउंड करने के लिए। अब दूसरी रे इसके पैरेलल होगी, तो ये हमने एक पैरेलल दिखा दी, ये भी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होगी जो कहाँ से पास होगी, फोकस से। तो इनफाइनाइट में जो ऑब्जेक्ट रखी होती है उसके लिए कॉनकेव मिरर द्वारा जो इमेज फॉर्म्ड होती है वो फोकस पर होती है, एट फोकस पर, रियल होगी, इन्वर्टेड होगी, वेरी स्मॉल इन साइज। कहने का मतलब कैसी होगी, पॉइंट इमेज मान लीजिए, या फिर या इसका जो मैग्निफिकेशन होगा M less than less than minus one. Second condition देखते हैं, when object is placed between infinite and centre of curvature. अब ऑब्जेक्ट जो है इनफाइनाइट और सेंटर के, सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में है। इधर देखिए, ये हमारी क्या है, एक ऑब्जेक्ट है ए बी, ठीक है। अब इसमें क्या होगा कि इसका कंडीशन वही है, पहली इंसिडेंट रे को हम प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल दिखाएंगे जो रिफ्लेक्टेड होकर के कहाँ से पास हो जाएगी, फोकस से। दूसरी रेज को हम फोकस से पास करेंगे जो रिफ्लेक्टेड होकर क्या हो जाएगी, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल। तो एक रिफ्लेक्टेड रे ये हुई, एक रिफ्लेक्टेड रे ये हुई, ये एक दूसरे को कट यहाँ कर रही हैं। यहाँ से हम क्या करेंगे, अब देखो ऑब्जेक्ट क्या है, प्रिंसिपल एक्सिस पे परपेंडिकुलर है, इसकी कोई ना कोई एक शेप है। तो अगर हम देखना चाहें तो यहाँ से रेज पास की है हमने बी पॉइंट से, तो इस पॉइंट की इमेज जो है यहाँ पर बनी है ये, बी डैश पर। कहाँ पर? इसे हम पॉइंट ले ले रहे हैं बी डैश। इस पॉइंट की इमेज बी डैश पर बनी है, जो यहाँ कट कर रही है। अब बी से अगर हम इस तरीके से, हम इस तरीके से यहाँ से लेंगे तो ये इस तरीके से यहाँ पर कट करेंगी। कहने का मतलब है बी से ए पर क्या है, परपेंडिकुलर। तो ऑब्जेक्ट से हमने प्रिंसिपल एक्सिस पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया जो किसकी शेप बता रही है, ए बी ऑब्जेक्ट की। सिमिलरली बी पॉइंट की जो इमेज बन रही है वो क्या बन रही है, बी डैश। अगर बी डैश से हम प्रिंसिपल एक्सिस पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेंगे ए डैश बी डैश, तो this is a image of object A B. अब इस कंडीशन में ऑब्जेक्ट की इमेज किस तरीके से बन रही है आप देखिए, ये एक दूसरे को रियल में कट कर रही हैं तो रियल इमेज बन रही है, और इमेज जो बन रही है between the centre of curvature and focus, real है तो ये क्या है, देखो ये ऊपर रखी हुई है इमेज और ये नीचे है, तो इन्वर्टेड इमेज बन रही है आपकी। कैसी बन रही है, इन्वर्टेड। अब देखो ऑब्जेक्ट ए बी लार्ज है और ए डैश बी डैश क्या है, स्मॉल, तो कहने का मतलब स्मॉल इन साइज है, ठीक है। अब इसका जो मैग्निफिकेशन होगा वो होगा M less than minus one. Thank you dear student.